हेलो फ्रेंड, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं आपकी दोस्त किरण और आज फिर से आपके सामने एक बहुत ही यम्मी और टेस्टी chocolate cake की रेसिपी लेकर के आई हूं दोस्तों। और आज का chocolate cake बनाने जा रही हूं गेहूं के आटे का। जी हां दोस्तों, गेहूं का आटे का chocolate cake इतना यम्मी, इतना सुपर सॉफ्ट, इतना स्पंजी बनता है कि आप जो है बाजार का खाना बंद कर दोगे। और आज मैं आपके सामने लेकर के आई हूँ कढ़ाई में केक की रेसिपी, जो कि दोस्तों सच में बहुत ही ज़्यादा अलग और यूनिक है। आपके घर जो है सभी कुछ अवेलेबल नहीं है, oven नहीं है, ओटीजी नहीं है, लेकिन फिर भी आप केक बहुत ही अच्छे से अपने घर पे बना सकते हैं। अभी वैसे भी रक्षाबंधन का टाइम है, कुछ मीठा का खाने का मन करता है, सभी लोग अच्छा अच्छा बनाते हैं, स्वीट्स बनाते हैं, तो ये वाले केक की रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा। chocolate cake है, गेहूं के आटे से बना है, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और बच्चे को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। जरूर ट्राई करें और आप इसका फोटो अगर बनाते हैं तो मुझे फिर भेज सकते हैं मेरे Facebook पेज पे, किरण's किचन पे। और अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये रेसिपी। Let's get started. तो दोस्तों आज की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया हुआ है आधा कप के आसपास दही है। आप इसकी जगह दूध या बटर मिल्क ले सकते हैं। और उसके बाद आधा कप यहाँ पे हमने लिया हुआ है चीनी और वन बाई फोर्थ कप के आसपास आपको चाहिए होगा यहाँ पे ऑयल। तो यहाँ पे हमने ऑलिव ऑयल लिया हुआ है, आप कोई भी रिफाइंड ऑयल वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको सभी को बहुत ही अच्छे से मिक्स या फिर विस्क कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छे से जैसे चीनी मेल्ट होगा इसके अंदर आपको इस तरह से छन्नी लेना है। और यहाँ पे हमने लिया है एक कप गेहूं का आटा। अगर आप गेहूं का आटा पसंद नहीं करते हैं तो यहाँ पे डेढ़ कप आपको जो है maida लेना है। और आधा चम्मच यहाँ पे हमने बेकिंग सोडा लिया हुआ है दोस्तों। आज हम बिना बेकिंग पाउडर के बनाएंगे, बिना सॉल्ट के बनाएंगे, सिर्फ बेकिंग सोडा से ही बहुत ही बढ़िया स्पंज और फ्लफी बनेगा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो एक चम्मच बेकिंग पाउडर ले ले, और वो भी नहीं है तो आप आधा चम्मच है इनो इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम ले रहे हैं दोस्तों हमारा जो कोकोआ पाउडर है वो हमने लिया हुआ है दो चम्मच। आप यहाँ पे तीन चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको डाल करके बहुत ही अच्छे से इन सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। आप इसको विस्क कर सकते हैं, अगर आपके पास हैंड वाला मशीन है मिक्स करने के लिए तो वो यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे मिक्स करना है। ये देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही गाढ़ी लग रही है। तो यहाँ पे हमें और दूध की जरूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे हम लगभग आधा कप और दूध लेंगे। आप ज़रूरी नहीं कि आधा कप ही ले, अगर आपको कंसिस्टेंसी परफेक्ट जो गिरने वाली कंसिस्टेंसी होती है बैटर की उतनी होनी चाहिए। इस तरीके से, इस तरीके का आपको बैटर चाहिए। देखिए तो ऐसी जैसी हो जाएगी, आपको दूध की जरूरत इतनी ही रहेगी, इससे ज़्यादा ना करें। अब यहाँ पे हम लेते हैं एक स्टील का, ये देख सकते हैं पेंदी जिसका जो बहुत ही फ्लैट है, इसमें हमने थोड़ा सा तेल डालकर इसको बहुत ही अच्छे से ब्रश कर लिया, घुमा लिया है। और उसके बाद यहाँ पे हमने सेम पेंदी साइज का हमने butter paper काट लिया, वो इसके अंदर डाल के और इस काफ़ी अच्छे से ब्रश इसके ऊपर भी एक बार चला लेंगे। तो बहुत बढ़िया हमारा तेल से ग्रीज हो चुका है आज का ये स्टील का बर्तन। उसके बाद यहाँ पे हमने जो बैटर रेडी किया हुआ है दोस्तों, उस बैटर को इसके अंदर हम अच्छे से डाल देते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि स्टील का बर्तन जो है फ्लैट रहे, कैसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कटोरी में, ग्लास में, बहुत सारी वीडियोज मेरे चैनल पे मिलेगी आपको केक से रिलेटेड, आप जरूर चेकआउट कीजिए प्लेलिस्ट केक रेसिपीज में। तो इस तरह से डालने के बाद एक बार ठोक दे ताकि इसके अंदर जितने भी एयर बबल्स है वो खत्म हो जाए। अब चलते हैं इसको पकाने के लिए।
तो गैस के ऊपर हमने लोहे का तवा रखा है, उसके ऊपर कोई भी आप इस तरह का फ्लैट कढ़ाई रख सकते हैं और यहाँ पे जो है आपको इसको ढक करके पाँच मिनट तक प्री हीट करना है, अच्छे से गर्म कर ले। उसमें आपको डालना है बैटर वाला बर्तन और इसको ढक करके आपको जो है पका लेना है दोस्तों। बहुत ही लो फ्लेम पे आपको 40 से 45 मिनट तक इसको बेक होने देना है। 40-45 मिनट के बाद जो है बहुत ही बढ़िया आपका जो है फुला फुला स्पंजी केक आपका बन करके तैयार हुई। ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बना है, बहुत ही ऊपर ऊपर तक फूल के आया हुआ है। तो यहाँ पे आप चा, साफ चाकू या फिर इस तरह के टूथपिक की मदद से उसको चेक कर लीजिए, अच्छे से क्लीन निकले तो बहुत ही अच्छे से केक बेक हो चुका है। और अगर थोड़ा कच्चा निकले तो पाँच मिनट तक और बेक कर सकते हैं। इसको ठंडा कर लेते हैं अच्छे से और तब तक हम इसका क्या करते हैं, थोड़ा सा जो हमारा जो फ्रोस्टिंग होता है, हमारा जो केक के ऊपर जो डेकोरेट करते हैं वो रख बना लेते हैं। जैसे कि चॉकलेट का आप सिरप बना सकते हैं। तो इसके लिए हमने दो डेयरी मिल्क लिया हुआ है, दो या तीन आप चार कितना भी ले सकते हैं। और डबल बॉइलिंग मेथड की मदद से इसको हम बहुत ही अच्छे से मेल्ट करेंगे। तो नीचे हमने एक बड़े से बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा था, उसके ऊपर इस तरह से बड़ा सा एक बोल रखा है, उसके ऊपर हमने जो हमारा चॉकलेट है वो और साथ के साथ दो तीन चम्मच दूध डाल करके इसको अच्छे से चलाते हुए मेल्ट करना है। तो कुछ ही देर में आपको जो है बहुत ही बढ़िया इस तरह इस तरह से देख सकते हैं चॉकलेट वाला जो सिरप है बन करके रेडी, रेडी हो जाएगा। चॉकलेट गैनेज इसको बोल सकते हैं आप इसको। और दूसरे साइड हमारा जो है केक बहुत ही अच्छे से दोस्तों ठंडा हो चुका है, ये देख सकते हैं। तो इसको चाकू की मदद से सबसे पहले इसका साइड हटा निकाल लेते हैं और फिर इसके ऊपर एक प्लेट रखें और प्लेट रखने के बाद इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इसको पलट देना है। इस तरीके से पलटने से क्या होगा, बहुत ही अच्छे से निकल जाएगा क्योंकि नीचे हमने butter paper रखा था, butter paper, जिसकी मदद से नीचे चिपकेगा नहीं और आराम से आपका जो है केक बाहर आ जाएगा। ये देख सकते हैं, वाओ है ना दोस्तों, बहुत ही स्पंजी आपको दूर से दिख रहा होगा कितना स्पंजी बना है। ये देखिए, दबा के प्रेस करके देखिए, एकदम फुला फुला और बढ़िया वाला हमारा आज का केक बना हुआ है। सुपर सॉफ्ट सुपर स्पंजी दोस्तों। कढ़ाई में इतना अच्छा केक आपने कभी पहले बनाया हुआ है दोस्तों? नहीं बनाया तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे हमने इसको पलट देना है इस तरीके से प्लेट पे दूसरी साइड से, और फिर इसके ऊपर जो है आपको यहाँ पे हमने जो गैनेज बनाया हुआ है चॉकलेट का वो इसके ऊपर थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे इसको सुंदर दिखाने के लिए। तो ये हमने जो मेल्ट किया हुआ चॉकलेट है वो इसके ऊपर डाल देते हैं इस तरीके से। तो जितना ज़्यादा ज़्यादा चॉकलेट डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं, क्योंकि चॉकलेट वाला केक है तो और भी ज़्यादा चॉकलेटी चॉकलेटी लगेगा। तो इतना आपको जो है ऐड करना है। और इसको ऐड करने के बाद दोस्तों आपको स्प्रेड करना है इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से। तो स्प्रेड करने के लिए यहाँ पे आपको जो है चाकू की मदद की ज़रूरत पड़ेगी या फिर कोई भी इस तरह का जो है जो लंबा सा फ्लैट हो उसकी मदद से आप इसको चॉकलेट को स्प्रेड कर सकते हैं इसके ऊपर इस तरीके से इवनली। तो इससे लुक जो है बिल्कुल जो मार्केट वाला जो चॉकलेट होता है ना, बाजार वाला chocolate cake, वैसा लुक आएगा। तो घर में आप इजीली ये वाला केक जो है आराम से बना सकते हैं आज का वीडियो देख करके। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। इस तरीके से देखिए हमने ऊपर स्प्रेड कर लिया हुआ है। आप थोड़ा सा इसको साइड में भी इस तरीके से जो क्लीन कर ले, जिससे देखने में सुंदर और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगे दोस्तों। है ना, देखने में ऊपर से कितना अच्छा लग रहा है ना।
तो बस ऊपर से इसको और गार्निश करेंगे। यहाँ पे हमने लिया है चोको चिप्स। ये चो, चोको चिप्स आपको दोस्तों बाजार में इजीली मिल जाएगा। तो ये इसके ऊपर हम थोड़ा सा इसके ऊपर इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। अगर आपके पास चोको चिप्स नहीं है तो डेयरी मिल्क चॉकलेट को अच्छे से क्या करें हैं, उसको जो है कद्दूकस जैसे करते हैं वैसे कर सकते हैं, या फिर जिसको शेड कर सकते हैं, जैसे निकालना बोलते, छीलना बोल सकते हैं, पील करना, वैसे आप कर सकते हैं और इसको गार्निश कर सकते हैं। तो देखने में देखिए दोस्तों बिल्कुल बाजार का जो केक होता है ना उससे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। लुक वाइज इतना अट्रैक्टिव लग रहा है, बच्चे इसको इतना खुशी से खाएंगे। तो आरा, आप आराम से जो है ये वाला chocolate cake अभी अपने घर पे बनाइए। रक्षाबंधन का टाइम है, सभी लोग मिठाइयाँ मिठाइयाँ स्वीट्स वगैरह बनाते ही बनाते हैं। तो ये वाला केक का रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंजी बना है। बच्चे तो दोस्तों उछल उछल के खाएंगे, इतना ज़्यादा अच्छा बनता है। तो ये देख सकते हैं इतना अच्छे से कटा है ना। एक स्लाइस हम इसके अंदर से काट के निकाल के आपको और भी अच्छे से इसको काट के दिखाते हैं कि कितना सॉफ्ट और बढ़िया बना हुआ है। लुक वाइज इतना ब्यूटीफुल, इतना खूबसूरत लग रहा है कि मैं क्या बताऊं दोस्तों। तो यहाँ पे हमने एक स्लाइस निकाल के एक प्लेट में रखा है और देखने में इतना बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे आप जो है इस तरीके से देखिए कितना स्पंजी, कितना सॉफ्ट बना है ना, है ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनती है और साथ साथ इतना टेस्टी ये बना हुआ है ना कि मैं क्या बताऊं। आप अपने घर पे इसको ज़रूर ट्राई करिए इस रक्षाबंधन पे और हमें बताइए ज़रूर दोस्तों कि कैसा बना आपका केक। आप मुझे केक की रेसिपीज़ का फोटो मेरे Facebook पेज पे भेज सकते हैं, किरण's किचन करके Facebook पेज का नाम है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा अगर आप कोई भी रेसिपीज ट्राई करते हैं तो। तो आप सबसे फिर से मिलते हैं एक नए रेसिपी में, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, love you all, see you soon दोस्तों।